आज का मेकप उन सारे लोगों के लिए है जो चाहते हैं उनका मेकप लांग लाश्टिंग हो बेस काफी अच्छा दिखे फ्लॉलेस दिखे उनके लिए ये वाला मेकप लुप मैं शेयर कर रही हूं इसमें कुछ टिप्स और ट्रिक्स मैंने शेयर के वे हैं अगर आप यूज मैंने यहां पर कलरेक्शन किया है अगर आप भी करेक्शन करते हैं तो उसे भी सेट कर लेज़ेगा बहुत हलके से पाउडर से सेट कीज़ेगा अच्छा यह जो टिप्स और ट्रिक्स है मैंने ऑनलाइन ही देखके सीखा हुआ है और जो भी मुझे अच्छा लगा है मैंने कि अच्छा लगा है मैं आपे च्च्छा लगा है तो ब्रस कर सकते हैं लेकिन हाथों से काफी अच्छा से यह पैलता है स्प्रेंट होता है उसके बाद और इस इधर चैनल राता है इस इधर से अधर होता हैसे हमारा ऊवार हनो नहीं होता है लिएंधर भीजिंग मुझे आपको अपर आपको डाया है इसके बार यह दोर्क बार कर लेना है वेस पर लगाना Corn कि लियाम वेसे विर्द घंच पर उंद से आता है उसके बाद आपको आपने बेस को मेकप सेटिंग स्प्रेय से स्प्रेय कर लेना है ताकि जो भी बेस है वो लॉक हो जाए तो सेटिंग स्प्रेय यहां पर बहुत जरूरी है दूसरा मॉशिराइजर बहुत ठिकमत लगाईएगा जिस तरह से मैंने बताया हुआ है पाउंडेशन लगाने का तरीका वो जरूर यूज की जगा अगर कलर करेक्शन करते हैं तो उसे हलका सा सेट जरूर कर लेजगा क्योंकि अभी वाले बेदर में यह सरी चीज़े करना बहुत इंपॉर्टेंट है उसके बाद जैसा आपको लगे आई मेकप आपको ऐसा कर सकत हैं क्योंकि हम स्यां के बातें कर रहे हैं तो बेस इस तरह से आपको करना है बेसifornia के आपका आराम से इसते है अगर आपको स्यूम llegó स्याहिकना नहीं seamless और flawless लगता है तो यहां पर मैंने अपना आई मेकप भी लगभग कर लिया है अब थोड़ा सा यहां पर मैं काजल लगाने वाली हूं जो भी काजल लगाईएगा मस्कारा लगाईएगा सब waterproof smudge proof ही लगाईएगा उसके बाद थोड़ा सा यहां पर हम लगाने वाले हैं हाइलाइटर तो वह काफी अच्छा ग्लो करता है यहां पर मेकप डन होता है लेप्स्टिक के लिए मैंने लाइन लगाया वह था और हमारा मेकप यहां पर डन हो जाता है और यह मेकप कुछ इस तरह से दिखता है अगर आप भी अपना मेकप लाइश्टिंग बनाना जाते है तो यह वाला तरीका जरूर पॉलो कीजेगा आपको भी आपका मेकप काफी अच्छा लगेगा